नमस्कार दोस्तों, welcome to Study24. एक बार फिर से मैं आपके लिए बहुत अच्छी जॉब की न्यूज़ लेके आपके पास आ चुका हूं। तो यहां पे आप देख पा रहे होंगे IGI aviation service private limited जो कि दिल्ली हवाई अड्डे पे अपनी सर्विस देती है, आ, सेवा प्रदान करती है। इसी के लिए ग्राउंड स्टाफ की ज़रूरत है, तो ग्राउंड स्टाफ के लिए ये वैकेंसी निकाली गई है। टोटल 1074 पोस्ट के लिए यहाँ पे वैकेंसी जारी की गई है और ज़्यादा कोई भारी काम इसमें नहीं होता है। ग्राहकों की देखरेख करना, उनको खान पान का जो सेवा है वो, वो उपलब्ध करवाना, यही सब काम जो है एयरपोर्ट पे दी जाती है। तो यही सब का आपको काम करना है। देखिए यहाँ पे नोटिफिकेशन जो है प्रकाशित कर दी गई है हिंदी अंग्रेजी दोनों में। तो ऑनलाइन आवेदन जो है, हालांकि देखेंगे ऑनलाइन आवेदन जो है वो 6 मार्च से ही शुरू हो चुका है और लास्ट डेट जो है 22 मई 2024 दी गई है। ठीक है, तो अभी बहुत ज़्यादा समय है, जब भी आप चाहें आवेदन कर सकते हैं। अब यहाँ पे सैलरी की बात करें तो सैलरी भी अच्छी खासी दी जा रही है, 25,000 से लेकर 35,000 तक की सैलरी है और सीटों की संख्या भी अच्छी खासी 1074 है और 18 से 30 वर्ष के लोग इसमें आवेदन कर सकते हैं। 18 से 30 वर्ष जो उम्र है वो 22 मई 2024 को आपको होना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। ठीक है, 22 मई 2024 तक आपका 18 से 30 साल तक होना चाहिए। और इसमें देखिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन भी अच्छी दी गई है, टेन प्लस टू सिर्फ इंटरमीडिएट पास है तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। ग्राहक सेवा एजेंट यानी सर्विस कस्टमर सर्विस एजेंट के रूप में आपको काम करना है। इसमें महिला पुरुष दोनों आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पे देख पा रहे होंगे बताया गया महिला पुरुष दोनों आवेदन कर सकते हैं और इसमें कोई भी डिप्लोमा वगैरह की कोई ज़रूरत नहीं है। 12वीं कक्षा का अगर आप परीक्षा दे चुके हैं और रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। इसमें क्वेश्चन वगैरह जो है आपका सामान्य जागरूकता से पूछे जाएंगे, विमानन ज्ञान से पूछा जाएगा, अंग्रेजी ज्ञान से पूछा जाएगा, कौशल और विचार से यानी रीजनिंग से आपके क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो यहाँ पे 25-25 यानी कि लगभग जो है 100 क्वेश्चन, 100 क्वेश्चन का इसमें आपसे पूछा जाएगा, 100 अंक मिलेंगे, 1.5 घंटे की परीक्षा ली जाएगी और इसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है। ठीक है, ये भी अच्छी बात है कि कोई नेगेटिव मार्किंग इसमें नहीं है। सिलेबस की बात करें दोस्तों तो सिलेबस भी दिया हुआ है, यहाँ पे आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं रोजगार बिहार डॉट कॉम से। यहाँ पे सब कुछ आपको रोजगार बिहार डॉट कॉम पे भी उपलब्ध करवा दिया गया है, सिलेबस वगैरह सब कुछ आप यहाँ से देख भी सकते हैं, डाउनलोड भी कर सकते हैं। परीक्षा सेंटर पूरे भारत में दी जाएगी। बिहार एंड उत्तर प्रदेश की बात करें तो आगरा, गोरखपुर, कानपुर, लखनऊ, प्रयागराज, वाराणसी, पटना, दरभंगा, मुजफ्फरपुर में सेंटर होंगे। बाकी आप अपने स्टेट के हिसाब से देख लीजिए, बहुत, अ, सभी स्टेट में यहाँ पे सेंटर दी गई है। ठीक है, सेंटर आपके अपने नज़दीकी शहर में भी मिल सकती है। अब देखिए पर लिखित परीक्षा में 100 अंक का ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, एक अंक मिलेगा एक क्वेश्चन के लिए और कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है। ठीक है, परीक्षा द्विभाषी होगी यानी दो लैंग्वेज में आपका क्वेश्चन पूछा जाएगा, हिंदी में भी और अंग्रेजी में भी। आपको अगर हिंदी में बनाना है तो हिंदी में बना सकते हैं, अंग्रेजी में बनाना है तो अंग्रेजी में बना सकते हैं।
इसके बारे में मैं आप पिछला रिकॉर्ड बताऊँ तो 2022 में भी ये वैकेंसी जारी की गई थी, जो कि लगभग 2023 में कंप्लीट भी कर लिया गया था। तो ये वैकेंसी जो है पेंडिंग नहीं रहता है, जब बहुत जल्द इसमें काम होता है। तो अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन भरते समय आवेदक को अपनी पसंद के परीक्षा केंद्र के बारे में सावधानी पूर्वक निर्णय लेना चाहिए। तो जो सेंटर आप देंगे, परीक्षा परीक्षा सेंटर आपको फॉर्म भरते वक्त पूछा जाएगा, तो आप अपने हिसाब से जो भी नज़दीक सेंटर हो वो दे सकते हैं। देखिए परीक्षा सेंटर का पूरा लिस्ट भी दिया हुआ है, मैंने अभी आपको रोजगार बिहार डॉट कॉम से भी दिखाया और यहाँ पे नोटिफिकेशन में भी दिया गया है, देख पा रहे होंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं तो नीचे जो है आपका देखिए यहाँ पे आवेदन पोर्टल जो है 22 मई 2024 रात 12 बजे तक चालू रहेगा, यानी कि 22 मई तक आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। और इसमें पैसा कितना लगेगा आवेदन करने में, तो तीन सौ पचास रुपये लगने वाले सभी कैंडिडेट को, चाहे वो एस सी एस टी हो चाहे जनरल हो, सभी को तीन सौ पचास रुपये लगेंगे। और ज़्यादा कुछ तो दिया हुआ नहीं है। तो चलिए मैं आपको रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया भी दिखा देता हूँ। रजिस्ट्रेशन करने के लिए आप रोजगार बिहार डॉट कॉम पर आ सकते हैं। देखिए यहाँ पे लिंक दिया हुआ है अप्लाई करने के लिए, आप इस पर क्लिक करेंगे, डायरेक्टली ये पोर्टल खुल जाएगी रजिस्ट्रेशन वाली। यहाँ पे आपको एक्सेप्ट कर लेनी है। एक्सेप्ट करने के बाद अप्लाई now पे क्लिक करनी है। अब देखिए यहाँ पे डेट वगैरह कुछ दिखाई दे रही है, तो यहाँ पे आप ज़्यादा कुछ नहीं करना है। यहाँ पे टाइटल सेलेक्ट करना है, मिस्टर मिसेज जो भी आपका है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे फुल नेम भरना है, फादर नेम भरनी है, डेट ऑफ बर्थ भरनी है और यहाँ पे नेशनलिटी भरनी है, इंडियन या जो भी है वो भरे। फिर कैटेगरी आपको मेल फीमेल, देखिए मेल या फीमेल जो भी है उसे सेलेक्ट करें, कैटेगरी सेलेक्ट कर ले, general S C S T O B C जो भी है उसे सेलेक्ट कर ले। फिर यहाँ पे मैरिटल स्टेटस, शादीशुदा है तो मैरिड अनमैरिड जो भी करना है, सिंगल जो भी करना है वो आप यहाँ पे कर सकते हैं। तो अगर मैरिड करेंगे तो यहाँ पे देखिए अब जो है नेक्स्ट आ जाता है आपका चूज एग्जामिनेशन सेंटर। तो यहाँ पे सेंटर आप सेलेक्ट कर सकते हैं, कहाँ आप परीक्षा देना चाहते हैं, तो जो भी आपका नज़दीकी शहर हो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि मैं अपना बात करूँ तो यहाँ पे पटना कर सकते हैं, देखिए पटना दे दिए। फिर यहाँ पे आ जाता है आपका कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन, यहाँ पे पूरा एड्रेस फिल करना है, चारों लाइन में देख पा रहे होंगे यहाँ पे स्टेट वगैरह सब कुछ सेलेक्ट करके डाल देना है जो भी आपका है, ठीक है। फिर यहाँ पे नीचे आएंगे तो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन का डिटेल मांगेगा, जिसमें आप टेंथ का यहाँ पे भरेंगे, टेंथ स्कूल का या इंस्टीट्यूट का नाम भरेंगे, फिर बोर्ड का नाम भरेंगे और ईयर ऑफ पासिंग भरेंगे। फिर यहाँ पे ट्वेल्थ का डिटेल भरेंगे तो ये स्कूल या कॉलेज का नाम भरेंगे, यहाँ पे बोर्ड का नाम भरेंगे, यहाँ पे ईयर ऑफ पासिंग भर देंगे। अगर आपने ग्रेजुएशन कर रखा है तो भरेंगे, नहीं कर रखा है तो खाली छोड़ देंगे। फिर यहाँ पे आ जाएगा जनरल इन्फॉर्मेशन में आपके पास आधार कार्ड है तो नेम ऑन आधार कार्ड, तो आपका जो आधार कार्ड है उसमें आपका नाम क्या है वो स्पेलिंग देख के आपको यहाँ पे लिखनी है और आधार कार्ड का नंबर यहाँ पे भरना है। फिर यहाँ पे आ जाता है मेंशन सोर्स, यहाँ पे सोर्स में आपको सेलेक्ट कर लेना है कॉरपोरेट वेबसाइट, कंसल्ट। मैंने आपको जो ये वैकेंसी के बारे में पता कैसे चला ये आपको बताना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बताना है, जैसे मैं अभी आपको बता रहा हूँ तो सोशल मीडिया हो गया, तो आप सोशल मीडिया भी सेलेक्ट कर सकते हैं। फिर यहाँ पे आ जाता है अपलोड फोटोग्राफ, तो यहाँ पे आप अपना फोटोग्राफ अपलोड कर देंगे। चार एम बी तक का फोटो आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं और उसके बाद प्रीव्यू ले सकते हैं। फोटो अपलोड हो जाने के बाद यहाँ पे प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे, आपका प्रीव्यू दिखा देगा। जो भी आपने आवेदन में भरा है सब कुछ प्रीव्यू में दिखा देगा। अगर सब कुछ ठीक ठाक है तो क्लोज कर देंगे इसको और यहाँ पे सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे, आपका फॉर्म जो है सबमिट के लिए तैयार हो जाएगा। देख सकते हैं सबमिट के लिए तैयार हो चुका है। अब आपका पेमेंट मांगेगा तो आपको पेमेंट यहाँ पे कर देनी है। तो जो भी पेमेंट है आपका वो आप यहाँ पे net banking, credit card, debit card, net banking, wallet, जिससे भी करना चाहें आप आसानी से कर सकते हैं। करने के बाद आपको फाइनल प्रिंट आउट मिलेगा, प्रिंट आउट निकाल के रख लेना है। तो इस प्रकार से जो है आवेदन भी करना था, मैंने आपको एक साथ सब कुछ बता दिया है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। तो ज़्यादा से ज़्यादा Share कर दे, चैनल को Subscribe कर ले पल पल की अपडेट के लिए। मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए बाय, जय हिंद।